Audio Jungle.
Hello दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel education person पर। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे CRPF paramedical staff trade Safai Karmchari के मोस्ट ट्रेड क्वेश्चंस के बारे में। तो दोस्तों, आप किसी भी भर्ती की Trade Safai Karamchari की तैयारी कर रहे हैं तो आपके ये क्वेश्चन जो हैं आपके किसी भी रिटन एग्जाम या फिर ट्रेड टेस्ट में बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो दोस्तों, बने रहिए हमारी वीडियो के साथ। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों से मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल education person को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें और बेल के आइकन को दबाना ना भूलें। तो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को अपना पहला क्वेश्चन। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, अटैच लेथ बाथ को इनमें से किस harpic से साफ किया जाता है? दोस्तों, अटैच लेट, आप जानते हो कि अटैच लेट बाथ किसे बोलते हैं? जो हमारा बाथरूम और टॉयलेट जो दोनों एक साथ बने हुए होते हैं, एक ही में होते हैं, उसको हम attach let bath attach let bathroom या बाथ बोलते हैं। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन में यही पूछा गया कि अटैच लेट बाथ को हम इनमें से किससे साफ करेंगे। तो दोस्तों, हमारे सामने हर क्वेश्चन में चार ऑप्शन दिए जाएंगे, जिसमें से आपको इसका राइट आंसर चूज करके कमेंट में हमें ज़रूर बताना है। तो दोस्तों, देख लेते हैं इसके ऑप्शंस। हमारे ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए लाल harpic, ऑप्शन बी नीला harpic, ऑप्शन सी पीला harpic या फिर option D A and B दोनों, मतलब कि लाल और नीले harpic से हम अटैच लेथ बाथ को साफ कर सकते हैं। दोस्तों, इसका राइट आंसर आपको पता है तो इसका राइट आंसर आप टिक करें और इसका राइट आंसर आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। तो दोस्तों, देख लेते हैं इसका राइट आंसर। दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा option D A and B, लाल एवं नीले harpic दोनों का इस्तेमाल करके हम अटैच लेथ बाथ को साफ करेंगे। इन दोनों का इस्तेमाल हम क्यों करेंगे, आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आपको नहीं पता है तो इससे अगली जो हमारी वीडियो आएगी उसमें मैं आपको बताऊंगा कि अटैच लेट बाथ को साफ करने के लिए हम लाल और नीले दोनों harpic का इस्तेमाल क्यों करते हैं। तो दोस्तों, देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस harpic का इस्तेमाल दुर्गंध को हटाने में किया जाता है? तो दोस्तों, किस harpic का इस्तेमाल किया जाता है दुर्गंध को हटाने के लिए बाथरूम या टॉयलेट से? तो हमारे सामने ऑप्शन है ऑप्शन ए लाल harpic, ऑप्शन बी पीला harpic, ऑप्शन सी है नीला harpic या फिर ऑप्शन डी काला harpic. दोस्तों, हमारे सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से आपको इसका राइट आंसर चूज करना है। इसका राइट आंसर आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। तो दोस्तों, देख लेते हैं इसका राइट आंसर। दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पीले harpic का इस्तेमाल हम कहीं भी दुर्गंध को हटाने के लिए कर सकते हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस harpic का इस्तेमाल दाग धब्बों को साफ करने में किया जाता है? तो दोस्तों हमारे सामने चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए पीला harpic, ऑप्शन बी नीला harpic, ऑप्शन सी काला harpic या फिर ऑप्शन डी सफ़ेद harpic. दोस्तों मोस्ट ऑफ आपको पता होगा कि सिर्फ दो प्रकार के harpic होते हैं, नीला और लाल। अधिकतर स्टूडेंट्स को सिर्फ लाल और नीले harpic के बारे में ही पता है, बट दोस्तों ऐसा नहीं है कि सिर्फ दो ही harpic उपलब्ध होते हैं। दोस्तों harpic काफ़ी तरह के उपलब्ध होते हैं। हमने harpic से रिलेटेड वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी और ये हमारी दूसरी वीडियो harpic से रिलेटेड, आप पहले उस वीडियो को देखिए और उसके बाद में इस वीडियो को देखिए, तो उसमें आपको पता चलेगा कि harpic कितने प्रकार के होते हैं और कहाँ कहाँ इनका इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों हमारे सामने चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए पीला harpic, ऑप्शन बी नीला harpic, ऑप्शन सी काला harpic या फिर ऑप्शन डी सफ़ेद harpic. तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपको पता है, तो इसका राइट आंसर आप टिक करें, इसका राइट आंसर आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। तो दोस्तों देख लेते हैं इसका राइट आंसर। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जो हमारे जिद्दी दाग धब्बे होते हैं उन सभी को हटाने के लिए हम काले harpic का इस्तेमाल करते हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्न निम्नलिखित में से किस harpic को सबसे ज़्यादा शक्तिशाली माना जाता है? तो दोस्तों जो भी हमारे harpic होते हैं उन सभी harpic में से एक harpic ऐसा होता है जो सबसे ज़्यादा शक्तिशाली होता है, तो वो कौन सा harpic है इसको हम जान लेते हैं। तो हमारे सामने ऑप्शन है, ऑप्शन ए नीला harpic, ऑप्शन बी काला harpic, ऑप्शन सी लाल harpic या फिर ऑप्शन डी सफ़ेद harpic. दोस्तों आपको पता है कि सबसे ज़्यादा शक्तिशाली जो harpic होता है वो कौन सा होता है, तो इसका राइट आंसर आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। तो दोस्तों देख लेते हैं इसका राइट आंसर। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, काला harpic जो है हमारा ये सबसे ज़्यादा शक्तिशाली harpic माना जाता है। ये स्टैन ब्लास्टर होता है, मतलब कि जो हमारे दाग धब्बे होते हैं उनको मिटे मिटाने में सबसे ज़्यादा शक्तिशाली इसको माना जाता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस harpic को व्हाइट एंड साइन ब्लीच के नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों किस harpic को जाना जाता है व्हाइट एंड साइन ब्लीच के नाम से? तो हमारे सामने ऑप्शन है, ऑप्शन ए लाल harpic को, ऑप्शन बी सफ़ेद harpic, ऑप्शन सी काला harpic या फिर ऑप्शन डी पीला harpic. तो दोस्तों किस harpic को जाना जाता है व्हाइट एंड साइन ब्लीच के नाम से, यह आपको हमें बताना होगा। दोस्तों देख लेते हैं इसका राइट आंसर। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा option B, white and shine bleach के नाम से हम सफ़ेद harpic को जानते हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन। दोस्तों ये क्वेश्चन कभी-कभी आपसे क्वेश्चन में या फिर ट्रेड टेस्ट में आपसे पूछ लिए जाते हैं कि व्हाइट एंड साइन ब्लीच कौन सा harpic होता है, या फिर ये भी पूछ लिया जा, जा, जाता है कि सफ़ेद harpic को हम और किस नाम से जानते हैं। तो सफ़ेद harpic को हम और किस नाम से जानेंगे? व्हाइट एंड साइन ब्लीच के नाम से, या फिर हम व्हाइट एंड साइन ब्लीच को किस नाम से जानते हैं? सफ़ेद harpic के नाम से। तो दोस्तों ये ध्यान देने वाली ध्यान देने वाली बातें हैं, इन सभी को आपको ध्यान में रखना चाहिए। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस harpic को जर्म एंड स्टैन ब्लास्टर के नाम से जाना जाता है? दोस्तों ये क्वेश्चन मैंने आपको अभी बताया है, आपको अगर याद हो तो इसका राइट आंसर आप हमें कमेंट में बता दें जल्दी से जल्दी। अगर आपको नहीं पता तो मैं इसका राइट आंसर आपको बता दूंगा। तो दोस्तों किसे जाना जाता है जर्म एंड स्टेन ब्लास्टर के नाम से? तो हमारे सामने ऑप्शन है, ऑप्शन ए लाल harpic, ऑप्शन बी पीला harpic, ऑप्शन सी काला harpic या फिर ऑप्शन डी सफ़ेद harpic. दोस्तों हमारे सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से आपको इसका राइट आंसर टिक करना है और इसका राइट आंसर आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। तो दोस्तों देख लेते हैं इसका right answer, germ and stain blaster किसे जाना जाता है इस नाम से? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, काले harpic को हम जर्म एंड स्टेन ब्लास्टर के नाम से जानते हैं। और काला harpic और क्या, ये सबसे सबसे ज़्यादा शक्तिशाली harpic इसे माना जाता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस harpic को प्लेटिनम एक्टिव शील्ड के नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों किस किस harpic को जाना जाता है प्लेटिनम एक्टिव शील्ड के नाम से? तो हमारे सामने ऑप्शन है, ऑप्शन ए पीला harpic, ऑप्शन बी सफ़ेद harpic, option C silver Harpic या फिर ऑप्शन डी काला harpic. तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपको पता है, तो इसका राइट आंसर आप टिक करें और इसका राइट आंसर आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। तो दोस्तों देख लेते हैं इसका राइट आंसर। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सिल्वर harpic को हम प्लेटिनम एक्टिव शील्ड के नाम से जानते हैं। सिल्वर harpic का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है ये आपको नहीं पता है तो आप हमारी harpic से रिलेटेड इससे पहली वीडियोज़ को ज़रूर देखें, क्योंकि उसमें हमने आपको harpic से रिलेटेड काफ़ी सारे क्वेश्चंस कवर करा दिए हैं। उस वीडियो का लिंक हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, या फिर आप हमारे यूट्यूब चैनल education person पर विजिट करके भी प्लेलिस्ट के जरिए उन वीडियोज़ को देख सकते हैं। दोस्तों अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल education person को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आप किसी भी सफाई कर्मचारी, किसी भी भर्ती की सफाई कर्मचारी की तैयारी कर रहे हैं या ट्रेड क्वेश्चन ढूंढ रहे हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल से अपने सभी Trade Safai Karamchari के क्वेश्चन की तैयारी कर सकते हैं। देखते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस harpic को power plus ten X max के नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों ये तो मुझे लग रहा है सबको पता होना चाहिए कि power plus ten X max के नाम से किस harpic को जाना जाता है, क्योंकि मोस्ट ऑफ ये ज़्यादा से ज़्यादा यूज में सभी यूज में लेते हैं। तो दोस्तों हमारे सामने चार ऑप्शन हैं, ऑप्शन ए लाल harpic, ऑप्शन बी नीला harpic, ऑप्शन सी काला harpic या फिर ऑप्शन डी सफ़ेद harpic. तो दोस्तों किसे जाना जाता है power plus ten X max के नाम से किस harpic को जाना जाता है? तो दोस्तों देख लेते हैं इसका राइट आंसर। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, नीला harpic को हम किसके नाम से जानते हैं? Power plus ten X max के नाम से नीले harpic को जाना जाता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस harpic को फ्रेश पाइन के नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों किसे जाना जाता है फ्रेश पाइन के नाम से? तो हमारे सामने ऑप्शन हैं, ऑप्शन ए पीला harpic, ऑप्शन बी हरा harpic, option C silver Harpic या फिर ऑप्शन डी लाल harpic. तो दोस्तों किसे जाना जाता है पाइन फ्रेश के नाम से, ये आप हमें ज़रूर बताएं। तो दोस्तों देख लेते हैं इसका राइट आंसर। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, हरे harpic को हम, ग्रीन harpic को हम फ्रेश पाइन, फ्रेश पाइन के नाम से जानते हैं। <clears throat> तो दोस्तों देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस harpic को ऑर्गेनिक एक्टिव के नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों किस harpic को जाना जाता है ऑर्गेनिक एक्टिव के नाम से? तो दोस्तों देख लेते हैं हमारे ऑप्शंस। हमारे ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए पीला harpic, ऑप्शन बी सफ़ेद harpic, ऑप्शन सी लाल harpic या फिर ऑप्शन डी काला harpic. दोस्तों इसका राइट आंसर आपको पता है तो इसका राइट आंसर आप टिक करें और इसका राइट आंसर आप हमें कमेंट में जरूर बताएं कि ऑर्गेनिक एक्टिव के नाम से किस harpic को जाना जाता है। देख लेते हैं दोस्तों इसका राइट आंसर। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पीले harpic को हम ऑर्गेनिक एक्टिव के नाम से जानते हैं। और पीले harpic का इस्तेमाल हम कहाँ कहाँ करते हैं ये आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आपको नहीं पता है कि पीले harpic का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है तो आप हमारी इससे पहली वीडियो को आप एक बार ज़रूर देख लें। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस harpic का इस्तेमाल टॉयलेट सीट को सफ़ेद व चमकदार और साइन ब्लीच करने में किया जाता है? तो दोस्तों किस harpic का इस्तेमाल किया जाता है टॉयलेट सीट को सफ़ेद, चमकदार और साइन ब्लीच करने के लिए? दोस्तों ये क्वेश्चन मैंने आपको पहले भी बताया अभी इसी वीडियो में, तो आप ध्यान दें और इसका राइट आंसर आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आपको नहीं पता है तो मैं इसका राइट आंसर आपको बताऊंगा। तो दोस्तों देख लेते हैं हमारे ऑप्शंस। हमारे ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए सफ़ेद harpic, ऑप्शन बी काला harpic, ऑप्शन सी नीला harpic या फिर ऑप्शन डी पीला harpic. तो दोस्तों इनमें से किस harpic का इस्तेमाल किया जाता है टॉयलेट सीट को सफ़ेद, चमकदार और साइन ब्लीच करने के लिए? तो दोस्तों देख लेते हैं इसका राइट आंसर। अगर आपको पता है इसका राइट आंसर, इसका राइट आंसर आप हमें कमेंट में ज़रूर बता दें। तो दोस्तों देखते हैं इसका राइट आंसर। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सफ़ेद harpic को हम टॉयलेट सीट को सफ़ेद, चमकदार और साइन ब्लीच करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा harpic प्रत्येक फ्लश के साथ शौचालय की स्वच्छता बनाए रखता है? तो दोस्तों वो कौन सा harpic होता है जो प्रत्येक फ्लश के साथ में शौचालय को साफ करता है और उसकी स्वच्छता बनाए रखता है? तो हमारे सामने ऑप्शन है, ऑप्शन ए लाल harpic, ऑप्शन बी नीला harpic, ऑप्शन सी है harpic फ्लशमेटिक या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। दोस्तों इसका राइट आंसर आपको पता है कि प्रत्येक फ्लश के साथ कौन सा harpic टॉयलेट को स्वच्छ बनाए रखता है, तो इसका राइट आंसर आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। तो दोस्तों देख लेते हैं इसका राइट आंसर। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, harpic फ्लशमेटिक का इस्तेमाल हम प्रत्येक फ्लश के साथ शौचालय को स्वच्छ बनाए रखने के लिए करते हैं। देखते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस harpic का इस्तेमाल कठिन दाग धब्बों को हटाने के लिए किया जाता है? तो दोस्तों कौन सा harpic है जिसका इस्तेमाल हम कठिन दाग धब्बों के लिए करते हैं? तो हमारे सामने ऑप्शन है, option A white and shine bleach, white मतलब सफ़ेद harpic, ऑप्शन बी है germ and stain blaster black मतलब काला harpic, ऑप्शन सी है हमारा प्लेटिनम एक्टिव शील्ड मतलब कि सिल्वर harpic, या फिर ऑप्शन डी है हमारा power plus ten X max blue मतलब कि नीले harpic का। तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपको पता है तो इसका राइट आंसर आप टिक करें और इसका राइट आंसर आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। तो दोस्तों देख लेते हैं इसका राइट आंसर। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा option B germ and stain blaster मतलब कि काले harpic का इस्तेमाल हम कठिन से कठिन दाग धब्बों को हटाने के लिए करते हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, फ्लशमेटिक harpic का इस्तेमाल कैसे किया जाता है? तो दोस्तों कैसे किया जाता है फ्लशमेटिक harpic का इस्तेमाल? हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए स्प्रे बोतल से, ऑप्शन बी है harpic बोतल से, ऑप्शन सी हमारा फ्लश करने से, या फिर option D A and B दोनों। दोस्तों इसका राइट आंसर आपको पता है कि हम फ्लशमेटिक harpic का इस्तेमाल कैसे करते हैं, तो इसका राइट आंसर आप टिक करें और इसका राइट आंसर आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। तो दोस्तों देख लेते हैं इसका राइट आंसर। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, फ्लश करने के साथ हम फ्लशमेटिक harpic का इस्तेमाल टॉयलेट सीट को साफ करने के लिए करते हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से harpic फ्लशमेटिक से क्या साफ किया जाता है? तो दोस्तों क्या साफ करते हैं हम harpic फ्लशमेटिक से? तो हमारे सामने ऑप्शन है, ऑप्शन ए टॉयलेट सीट को, ऑप्शन बी बाथरूम को, ऑप्शन सी यूरिनल बाउल को, या फिर ऑप्शन डी ये सभी। तो दोस्तों इनमें से इसका राइट आंसर आपको पता है कि harpic फ्लशमेटिक का इस्तेमाल हम इनमें से किस चीज़ पर करते हैं, तो इसका राइट आंसर आप टिक करें और इसका राइट आंसर आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएँ। तो दोस्तों देख लेते हैं इसका राइट आंसर। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, harpic फ्लशमेटिक का इस्तेमाल हम ओनली टॉयलेट सीट को साफ़ करने के लिए करते हैं, ना ही उसका इस्तेमाल हम बाथरूम को साफ़ करने के लिए करेंगे और ना ही यूरिनल बाउल को साफ़ करने के लिए करते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। आज की वीडियो में हमने आपको harpic से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए। आपने इससे पहली वीडियो को अभी तक नहीं देखा तो उन सभी वीडियो को आप ज़रूर देखें, क्योंकि वो आपके किसी भी Tradesman Safai Karmchari की भर्ती के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास साबित होने वाली है। दोस्तों अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल education person को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें। तो दोस्तों मिलते हैं आप नेक्स्ट वीडियो में।